अज्ञानी पापी कंस का विनाश करने के लिए नंद के घर प्रकट होने वाली महामाया भक्तों की रक्षा करने के लिए विंध्य पर्वत पर विराजमान हो गई। ज्ञान की देवी माँ अष्टभुजा नंद के घर पैदा हुई और पापी कंस के हाथों से छूटकर विंध्याचल पर्वत पर वास कर भक्तों को अभय प्रदान कर रही है। पापों का संहार करने वाली माँ के पैरों में कंस के अंगुलियों के निशान आज भी मौजूद है। विंध्य पर्वत पर त्रिकोण मार्ग पर स्थित है। विद्या की देवी माँ सरस्वती रूप में माँ अष्टभुजा के दर्शन के लिए नवरात्र में दूर दराज से आने वाले श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है।
जब जब पृथ्वी पर असुरों का साम्राज्य बढ़ा है, तब तक आदिशक्ति ने उनके नाश के लिए अवतार लिया है। असुरों के भय से नर व नारायण को मुक्ति दिलाने वाली माँ के विभिन्न रूपों में एक रूप माता अष्टभुजा का भी है। माँ के अवतार लेने के बारे में मार्कंडेय पुराण में वर्णन मिलता है कि नंद गोप गृहे जाता यशोदा गर्भ संभवा ततस्तौ नाश्यामी विंध्याचल निवासिनी। द्वापर में पृथ्वी पर कंस के बढ़ते अत्याचार से लोगों को मुक्त कराने के लिए बाबा नंद के घर सातवें संतान के रूप में भगवान श्री कृष्ण की बहन बनकर महामाया ने अवतार लिया। अपने मौत के भय से कंस ने जब नन्ही बालिका को पत्थर पर पटक कर मारना चाहा तो उसके हाथों से छूटकर बालिका ने अष्टभुजा का रूप धारण कर लिया। पापी कंस से कहा, हे दुष्ट, तू मुझे क्या मारेगा? तुझे मारने वाला तो पैदा हो चुका है। यह कहकर देवी विंध्य पर्वत पर आकर विराजमान हो गई। माँ के बाएं पैरों में आज भी कंस की उंगलियों के निशान मौजूद है। माँ अष्टभुजा ज्ञान की देवी है। इनका दर्शन करने से सारी कामना सिद्ध होती है।
जी, यह माता अष्टभुजा का दरबार है। नवरात्र महीने में सभी भक्त लोग यहाँ पर दूर दूर से आते हैं, माता भगवती का दर्शन पूजन करते हैं, अपनी कामनाओं को लेकर के आते हैं। माता भगवती उनकी कामनाओं को अवश्य पूर्ण करती हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। सब शास्त्रों में विदित है, एभिस्तवैश्य माम नित्यम तोषते समाहितः तस्याहं सकलां बाधां नाशिष्याम संशयम्। जो भी भक्त अपनी कामना को लेकर के आता है, सच्चे दिल से आता है, माता रानी उसकी अवश्य ही कामनाओं को पूर्ण करती हैं। नवरात्र के दिन में माता का विशेष पूजन का विधान है। उसी प्रकार से सभी लोग अपना पूजन दर्शन करते हैं, हवन इत्यादि करते हैं, त्रिकोण करते हैं।
तो माता रानी सभी के मैंने कामनाओं को पूर्ण करती हैं।
गर्ग ऋषि की तपस्या से प्रसन्न होकर माता विंध्यवासिनी ने हजारवें अंश से योग माया के रूप में नंद के घर अवतारित हुई और पापी कंस के बोझ से पृथ्वी को भार मुक्त किया। माता के दरबार में मनोकामना लेकर पहुँचे भक्तों को असीम खुशी मिलती है। भक्त सब कुछ भूल कर बार बार दयामयी माता के दरबार में आने व माँ की ममतामयी कृपा पाने की कामना रखते हैं। पिछले कई वर्षों से लगातार माँ के दरबार में नौ दिनों तक प्रार्थना करने वाले फिल्म कलाकार भी अपनी उपलब्धि को माँ का आशीर्वाद मानते हैं।
कुशीनगर जिले के हाटा नगर पालिका से मैं आया हूँ अष्टभुजी अष्टभुजी माता का दर्शन करने के लिए। यहाँ का मान्यता ये है कि जो भी भक्त माता रानी का सच्चे दिल से दर्शन कर ले, आशीर्वाद मांग ले, वो माता रानी ज़रूर उसका पूरा करती हैं। इसीलिए मैं पुनः कई बार पिछले बार भी आया हूँ, इधर भी माता रानी के दर्शन आया हूँ। मैं माता रानी से सच्चे मन से जो भी माँगता हूँ, माता रानी उसका पूरा करती हैं। जय माता दी।
अनादिकाल से ही विंध्य क्षेत्र लोग कल्याणकारी भावना का शांति पुंज विश्व कल्याण के लिए सदैव भक्तों को अपनी ओर आकर्षित करती रही है। ज्ञान की देवी का दर्शन करने मात्र से ही मानव का कल्याण होता है और उसकी सारी मनोकामना पूरी होती है।